मैं मीना प्रवेश चौहान आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube चैनल Kavita Sangrah में। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि भगवान विष्णु ने माता लक्ष्मी जी को एक गरीब माली के घर तीन साल रहने के लिए क्यों भेजा। भगवान विष्णु ने माता लक्ष्मी को क्यों दी सजा। जब एक बार भगवान विष्णु धरती पर भ्रमण करने के लिए जा रहे थे, ये देखकर माता लक्ष्मी ने भी भगवान विष्णु के साथ जाने के लिए कहा। उसके बाद भगवान विष्णु ने बताया कि मेरी एक शर्त है, धरती पर जाने के बाद आप उत्तर दिशा में नहीं देखेंगी। माता लक्ष्मी ने भगवान विष्णु की शर्त मान ली और धरती पर घूमने चली गई। धरती की सुंदरता को देखकर माता लक्ष्मी मंत्रमुग्ध हो गई। माता लक्ष्मी को उत्तर दिशा में फूलों का एक सुंदर बगीचा दिखा। माता लक्ष्मी उस बगीचे से एक फूल तोड़कर भगवान विष्णु के पास ले आई। यह देखकर भगवान विष्णु ने माता लक्ष्मी को उनकी शर्त की याद दिलाई और कहा, हमें कभी भी किसी से बिना पूछे उसकी वस्तु नहीं लेनी चाहिए। इसके बाद भगवान विष्णु ने सजा के तौर पर माता लक्ष्मी को बगीचे के मालिक के घर तीन साल रहने के लिए भेज दिया। तीन साल माता लक्ष्मी दासी बनकर उस माली के घर पर रहने लगी। माता लक्ष्मी ने सजा को स्वीकार करके एक कन्या का रूप धारण कर उस माली के घर में रहने चली गई। वह माली बहुत गरीब था, लेकिन फिर भी उसने माता लक्ष्मी का पालन पोषण अपनी पुत्री के समान किया। माता लक्ष्मी के माली के घर जाने के बाद माली की किस्मत बदल गई। वह गरीब माली भी एक धनी इंसान बन गया। माता लक्ष्मी ने उस माली के घर तीन साल पूरे किए और तीन साल पूरे होने के बाद वह वापस भगवान विष्णु के पास वैकुंठ धाम को चली गई। आज की वीडियो में बस इतना ही। इसी प्रकार की रोचक बातें जानने के लिए हमारे चैनल Kavita Sangrah को सब्सक्राइब करें। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।